हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Duggu kitchen & vlogs में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब लोग देखते ही समझ गए हैं, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Pani Puri की इंस्टेंट रेसिपी। तो यहाँ पे मैं बेसिकली आपको ये बताने वाली हूँ कि हमें Pani Puri के लिए कैसे पानी प्रिपेयर करना चाहिए घर पे बहुत इजी वे में और बहुत ही चटपटा। तो मैं आज खट्टे मीठे फ्लेवर का और तीखे फ्लेवर का Pani Puri ka Pani बना के आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इससे पहले फ्रेंड्स कि हम आगे बढ़ें, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में जो घंटी बनी है उसे टच करके ऑल का सिलेक्शन ज़रूर करिए, जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो मैंने यहाँ पे Pani Puri के लिए रेडीमेड जो मार्केट में अवेलेबल होता है पूरी वाला पापड़, वो लिया है। इसे हम घर पे बस फ्राई कर लेंगे और आसानी से हमारे Pani Puri के लिए बॉल्स तैयार हो जाएँगे। तो मैंने कढ़ाई में तेल को गर्म कर लिया है अच्छे से, थोड़ा ज़्यादा ही तेल मेरा गर्म हो गया है। तो मैंने यहाँ पे पहले बैच में चार गोलगप्पे डाले हैं फ्राई करने के लिए कढ़ाई में। और ये देखिए, देखते ही देखते ये इतना बड़ा हो गया, एकदम बढ़िया सा फूला फूला हमारा Pani Puri के लिए गोलगप्पा बन के तैयार है। और इसी प्रकार से हम और बाकी के भी पापड़ को फ्राई कर लेंगे और हमारे बढ़िया से Pani Puri के लिए गोलगप्पे बन के तैयार हो जाएँगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना आसान है। इसे हम जब भी मन करें मार्केट से ला करके बस फ्राई कर लें और पानी को रेडी कर लें तो हमारा Pani Puri बन के तैयार हो जाएगा। मैंने यहाँ पे सारे बॉल्स को फ्राई कर लिए हैं और बढ़िया से हमारा गोलगप्पा तैयार है। और यहाँ पे मैंने कुछ आलू को बॉईल करके मैश करके रखा है, इसे हम स्टफ़ करेंगे अपने Pani Puri के बॉल्स में। तो ये देखिए, मैंने लिया है एक बाउल। अब मैं इसमें बनाने वाली हूँ ग्रीन तीखा वाला पानी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बाउल में डाला है ठंडा पानी। जितना हमें Pani Puri के लिए पानी बनाना हो उतना ही हमें पानी लेना है। और ये मैंने लिया है मार्केट में जो हमें अवेलेबल होता है Pani Puri मसाला। तो मैं इसमें से एक बड़ा चम्मच मसाला भी मिला ले रही हूँ। फ्रेंड्स, इसमें खट्टा तीखा और नमक वाला फ्लेवर होता है, बट उतना नहीं होता है जितना हमें एक चटपटा Pani Puri के लिए चाहिए। तो इसके लिए मैंने अलग से हरी चटनी पीसी है, जिसे मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके पतला पीस लिया है और इसमें मिला लिया है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब मैंने डाला है इसमें आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर। इसके साथ ही आधा चम्मच मैंने आमचूर पाउडर भी अच्छे से मिला लिया है। और अब मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। इसके साथ ही मैंने डाला पहले यहाँ पे सादा नमक लगभग दो पिंच, और अब मैं यहाँ पे काला नमक भी डाल रही हूँ दो पिंच के बराबर। तो फ्रेंड्स, अब हमारा ये फ्लेवरफुल एकदम तीखा सा स्पाइसी Pani Puri के लिए पानी तैयार है। चटनी में मैंने धनिया, लहसुन, मिर्च भी पीस ली थी।
और अब मैं यहाँ पे तैयार करने वाली हूँ Pani Puri के लिए मीठा वाला पानी। तो सबसे पहले मैंने गुड़ को यहाँ पे पानी में भिगा के रख लिया था, देखिए कुछ इस तरीके से है। अब मैंने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे भुने हुए जीरे का पाउडर, इसके साथ ही आधा छोटा चम्मच के लगभग मैंने चाट मसाला भी स्प्रिंकल किया है इसमें और अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे हमारा मीठा और खट्टा चटपटा पानी बनके तैयार है। और अब हम चलते हैं अपने Pani Puri में जो स्टफ़ करने के लिए आलू होता है उसे रेडी करने। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बॉयल मैश आलू ले लिया है। अब मैं इसमें मिलाने जा रही हूँ नमक। तो नमक मैंने काला वाला मिलाया है और इसके साथ ही मैंने चाट मसाला भी स्प्रिंकल किया है और दो पिंच के लगभग लाल मिर्ची पाउडर। इसके साथ ही छोले इसमें मैं मिलाने वाली हूँ। तो हमें छोले मिला लेने हैं। यहाँ पे छोले ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे काले वाले जो चने होते हैं बॉयल उसे भी मिला सकते हैं, या फिर जो छोले वाला मटर होता है उसे भी हम बॉयल करके इसमें मिला सकते हैं। तो हरा धनिया डाल करके अब ये हमारा स्टफिंग तैयार है। तो अब मैं सारी चीज़ों को एक जगह पे लाती हूँ और इसे बनाकर ट्राई करती हूँ और टेस्ट करती हूँ कैसा बना है ये। ये रहा हमारा हरा वाला पानी और वो मीठा वाला पानी। मैंने जो यहाँ पे गोलगप्पे फ्राई किए हैं उसे भी ले लिया है। और ये देखिए, सबसे पहले मैं इसमें आलू का जो मसाला बनाया है उसे भर रही हूँ। और इसके बाद मैं इसमें तीखा वाला जो हमारा चटपटा सा पानी है, एकदम ग्रीन ग्रीन बढ़िया सा, उसे भर के ट्राई करूँगी। ये तो मेरा फेवरेट है, इसीलिए मैंने इसे सबसे पहले बनाकर ट्राई करने के लिए सोचा है। तो ये देखिए एकदम फुल है, पानी से भरा हुआ है और इसके बीच में डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज। तो अब हम इसे खाकर ट्राई कर लेंगे। और इसी प्रकार से मैं यहाँ पे आपको मीठे पानी वाला भी बना करके दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं एक Pani Puri ली हूँ और उसको बीच से तोड़ लिया है और इसमें भरे हैं मैंने आलू के चटपटे मसाले। इसके साथ ही मैंने मीठा वाला जो पानी बनाया है उसे इसमें फिल करूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी बहुत ही टेस्टी होते हैं, खट्टे चटपटे मीठे फ्लेवर से भरपूर होते हैं। अब मैं इसमें भी थोड़ा सा डालूँगी कटा हुआ प्याज और इसे खाकर ट्राई करती हूँ इसका फ्लेवर कैसा है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दोनों फ्लेवर टेस्ट कर लिए हैं, बहुत ही टेस्टी, एकदम माउथ वाटरिंग हमारा Pani Puri बनके तैयार है। आप भी ऐसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिए।